Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा फेशियल लेके आई हूँ जिसे आप एक बार करेंगे तो सारे लोग आपको देखते ही रह जाएंगे। तो आपने पार्लर में तो बहुत सारे फेशियल कराए होंगे, जैसे गोल्ड, सिल्वर, डायमंड, बहुत सारे फेशियल होते हैं, बहुत महंगे भी होते हैं। तो आप इस फेशियल को घर में ही करें और बहुत कम, मतलब बहुत कम क्या, फ्री में ही आप इतना अच्छा ग्लो ला सकते हैं अपने फेस पे और इतना आपके सारे लोग इतनी तारीफ़ करेंगे। तो इस फेशियल को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए फेशियल के लिए पैक बना लेते हैं, जो भी इंग्रेडिएंट्स है मतलब डाल के वो बना देते हैं।
तो सबसे पहले हम फेस की क्लींजिंग करेंगे। तो उसके लिए हमने एक चम्मच दही लिया है। तो जो भी हम स्टेप करेंगे सब में हमें दही चाहिए। तो अब इसमें हम थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको हम फेस पे लगा लेंगे। तो सबसे पहले आप फेस की क्लीन कर लें, आ, किसी भी फेस वॉश से आप अपना फेस अच्छे से वॉश कर लें और उसके बाद आप ये फेशियल करें। तो पूरे फेस पे अच्छे से हम लगा लेंगे और उसके बाद हमें दो से तीन मिनट तक मसाज करनी है। तो लगा लें और सर्कुलर मोशन में जो भी स्टेप में आप मसाज करेंगे सब में अच्छे से सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है और ज़्यादा हार्ड हाथों से भी नहीं करनी और ज़्यादा सॉफ्ट हाथों से भी नहीं करनी। तो अब हमने पूरे फेस पे अच्छे से लगा लिया है। अब हम दो से तीन मिनट मसाज करेंगे। इससे हमारा फेस अच्छे से क्लीन हो जाएगा और इसमें कोई भी गंदगी नहीं रहेगी। तो जब भी आप फेशियल करते हैं या कोई भी फेस पैक लगाते हैं या कुछ भी आप फेस पे लगाते हैं तो उसके पहले आप क्लीन कर लें फेस को। अगर ये वाला फेशियल आप हफ्ते में एक बार करेंगे या कुछ कुछ दिन में आप करते रहेंगे तो आपका थोड़े दिन में आपका फेस देखेंगे कि बहुत क्लीन हो गया है और एकदम चमकने लगा है। तो एक ही बार में आप इसका फ़र्क देख सकते हैं। जैसे आपने एक बार भी कर लिया ना तो उसी टाइम आपको लगेगा कि आपका फेस कितना ग्लो करने लगा है। तो अब हमारा क्लींजिंग हो गया है। अब हम गीले कॉटन के कपड़े से साफ़ कर लेंगे। तो इस तरीके से आप साफ़ कर लें। इसके बाद हम इसमें दूसरा स्टेप करेंगे। तो दूसरा स्टेप करने के लिए जो हमारा दही था वो ले लेंगे। तो मेरा दही पहले ही बच गया था। अगर आपका दही कम है तो आप इसमें थोड़ा सा और ऐड कर लें। और ये हमारा चावल का आटा है। इसके बाद जो ऑरेंज पील होता है ना, जो ऑरेंज के छिलके का जो पाउडर होता है वो हम ले लेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो बस आप इसमें चावल का आटा ही मिक्स कर लें और इससे हम इस अपने फेस पे अच्छे से स्क्रब कर लेंगे। तो पहले पूरे फेस पे अच्छे से लगा लेंगे और उसके बाद दोनों हाथों से सर्कुलर मोशन में मसाज करते रहेंगे दो से तीन मिनट। ये भी हमें दो से तीन मिनट करनी है।
अब हम फेस की दो से तीन मिनट तक मसाज कर लेंगे। तो सर्कुलर मोशन में हमें मसाज करनी है। तो इसमें हमने चावल का आटा मिक्स किया है। चावल का आटा वैसे भी हमारी स्किन को वाइट करता है और दही भी हमारी स्किन को वाइट करता है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स वैसे भी हमारे स्किन के लिए बेनिफिट देते हैं। तो जो भी इंग्रेडिएंट्स हम मिक्स कर रहे हैं सारे आपकी स्किन के लिए बेनिफिट देंगे, कोई भी इंग्रेडिएंट्स आपको नुकसान नहीं करेगा। फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई इंग्रेडिएंट्स आपको सूट नहीं कर रहा तो आप उसको स्किप कर दें। जैसे अगर आपका चावल का आटा सूट नहीं कर रहा तो आप चावल का आटा ना करें, ऑरेंज पील मिक्स कर लें। अगर ऑरेंज पील नहीं भी है या आपको सूट नहीं कर रहा तो वो हटा दें। ये फेशियल करने से जो आपकी स्किन में दाग धब्बे हैं वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे। दाग धब्बे को हटाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, ये ना सोचे कि आप एक बार करने से दो बार करने से हट जाएंगे, ये थोड़े टाइम बाद ही हटते हैं। तो आप धीरे धीरे ये मतलब कुछ टाइम तक आप करेंगे तो आपके ये जो दाग धब्बे हैं वो धीरे धीरे कम हो जाएंगे और उसके बाद सारे गायब हो जाएंगे। तो अब इसको भी हमें कॉटन के कपड़े से अच्छे से पोंछ लेना है और इसके बाद हम मसाज क्रीम बनाएंगे, तो जिससे हमें पाँच से सात मिनट तक अच्छे से मसाज करनी है। तो ये हमने पोंछ लिया है। तो इसके बाद हम दही लेंगे। तो उसी कटोरी में हम एक चम्मच दही ले लेंगे और थोड़ा सा हम एलोवेरा जेल डालेंगे और इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी हनी डालेंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप फेस पे अच्छे से पाँच से सात मिनट तक मसाज कर लें। तो इसको भी हमें पूरे फेस पे अच्छे से पहले लगा लेना है और उसके बाद दोनों हाथों से सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने एक बार ये फेशियल कर लिया तो आप दोबारा पार्लर जाकर फेशियल कराना भूल जाएंगे, क्योंकि ये फेशियल आपको बिना पैसे के, बिना मतलब टाइम वेस्ट किए ही घर में ही आराम से हो जाएगा और आपका ग्लो भी बहुत अच्छा आएगा। और जितना ग्लो आपको इतना पैसे लगाने में आता है और टाइम भी हमारा ख़राब होता है, आने जाने में टाइम ख़राब होता है और पैसे भी हमारे बहुत सारे लगते हैं। तो इससे अच्छा आप उतना ही ग्लो घर में जो फेशियल करने से आ रहा है तो आप घर में ही करेंगे ना, कोई भी होगा वो घर में ही करेगा। तो ये देखिए हमारा मसाज हो गई है, हमने गीले कपड़े से अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम फेस पैक बनाएंगे। तो फेस पैक बनाने के लिए भी हमें दही चाहिए। तो हमने एक चम्मच दही ले लिया है। इसके बाद हम इसमें मुल्तानी मिट्टी ऐड करेंगे। तो मुल्तानी मिट्टी का पाउडर है या फिर मैंने भिगो के रखी थी मुल्तानी मिट्टी, वो थोड़ी सी ऐड कर दी है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ऑलिव ऑयल लेंगे और सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद आप फेस पे अच्छे से लगा दें जिससे कि पूरा फेस अच्छे से कवर हो जाए। तो इस तरीके से लगा लें और गर्दन में भी लगा दें आप। और इसको सूखने तक हमें रखना है और उसके बाद जो नॉर्मल पानी होता है ना, उससे हमें वॉश कर लेना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप इनमें से कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर आपको फेस पैक बनाना है तो आप इस तरीके से फेस पैक बनाकर भी लगा सकते हैं। अगर आपको स्क्रब करना है तो स्क्रब में मैंने दही और जो चावल का आटा लिया था और ऑरेंज के छिलके का जो पाउडर लिया था वो भी मिक्स करके आप एक चीज़ कर सकते हैं। ऐसे ज़रूरी नहीं है कि आपको स्टेप बाय स्टेप सारे कुछ करना है। अगर आपके पास टाइम है तो आप सारा कुछ पूरा फेशियल एक साथ ही करें। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो कभी आपने फेस पैक लगा लिया, कभी स्क्रब कर लिया, कभी मसाज कर लिया, कभी क्लींजिंग कर ली, तो ऐसे धीरे धीरे करके आप कर सकते हैं। और जिस टाइम, जिस दिन आपके पास टाइम है तो आप पूरा फेशियल कर लें। तो अब मैंने फेस पैक लगा लिया है, अब हम इसका सूखने का वेट करेंगे। तो अब मेरा फेस अच्छे से सूख भी गया है और मैंने इसको धो भी लिया है, जो नॉर्मल पानी है उससे हमने धो लिया है। तो मेरा फेस एकदम स्मूथ हो गया है और ग्लो भी करने लगा है।
तो फ्रेंड्स, आप देख ही सकते हैं कि इसमें ज़्यादा कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। बस जो फेशियल जैसे करते हैं आप वैसे कर लें इसको और आप इतना अच्छा ग्लो भी ला सकते हैं। मतलब बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं है, आपका टाइम भी ख़राब नहीं होगा, आप घर में ही इतना अच्छा ग्लो ला सकते हैं अपने फेस पे। आपके फेस पे जो भी स्पॉट हैं वो सारे धीरे धीरे निकल जाएंगे। आ, लेकिन अगर आपको स्पॉट के लिए कुछ इस तरीके से करना है तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो आप बीच बीच में आप ये करते रहें फेशियल, जैसे हफ्ते में एक बार कर लें या चार पाँच दिन में एक बार कर लें। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हमारी कैसी लगी? हमारी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो के एक लाइक तो आप ज़रूर करें और हमारी वीडियो को शेयर भी करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन भी दबा दें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.